सब्सक्राइब कीज़े लाइफटाल इन्फोट्यूप चैनल को और बेल आइकोन को दबाईए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तो पीलिया जिसे इंग्लिस में जॉइंडिस कहा जाता है यह हमारे लीवर से संबंधित एक रोग है जो हमारे गलत खान पान और दिन चरिया के कारण शरीर में गंदगी जमा होने कारण होता है यह एक आम बिमारी है जो अक्सर लोगों को होता रहता है यह बिमारी है त इसका सबसे अच्छा और सही इलाज घरेलू उपचार ही है और घरेलू उपचार से आप इसका इलाज आसानी से कर सकते हैं इसलिए आज इस वीडियो में हम पीलिया के लक्षंड, कारण, इलाज और इससे बचने के उपाय के बारे में जानेंगे अगर आप भी पीलिया की बिमारी से बचना चाते हैं तो इस वीडियो को पूरा दिखेगा और अगर इफ वीडियो आपको पसंदा तो प्लेश से लाइक और शेर जरूर कीजेगा तो चलिए आगे देखते हैं तो दोस्तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि पीलिया क्या है हमारे लिवर में पित रस बनता है जो आथ में जाकर खाने को पचाने में मदद करता है जब इन पित को आथ तक पहुँचने में कोई रुकावट आती है यानि जब किसी कारण से पित आथ तक नहीं पहुच पाते तब वो खून में ही मिलने लगते हैं जिससे खून में पित और बिली रुबिन की मात्रा अधिक हो जाती है इसे के कारण पीलिया में हमारी आखे, हाथ, खून और नाखून सब पीले रंका हो जाता है इसके अलावा आथों में पित ना पहुचने के कारण भोजन ठीक से नहीं पचता जिससे वो पेट में ही सडने लगता है और शरीर में गंदगी जमा होने लगती है जिसके चलते हमारी पाचन क्रिया कमजोर हो जाती है और हम बिमार हो जाते हैं इसे ही पीलिया कहते हैं तो अब मैं आपको पीलिया के कुछ लक्षन बताता हूँ आखों और तोचा का पीला होना, जीब और मुत्र का रंग पीला होना, सिरदर्द और बुखार होना, मतली और उल्टी आना, भोजन न पचना, खुजली होना, ठकावट होना ये कुछ आम लक्षन है पीलिया को पहचानने के लिए, इन लक्षनों से आप असानी से पीलिया को पहचान सकते हैं तो अब मैं आपको पीलिया के कुछ घरिलो इलाज बताता हूँ पीलिया की बिमारी को हम अपने खान-पान से ही ठीक कर सकते हैं इसके लिए हमें ऐसे पदार्तों का सेवन करना होगा जो हमारे शरीर में मौजूद पित और बिली रूबीन को बाहर निकाल दे इससे ये बिमारी अपने आप ठीक हो जाएगी तो अब मैं आपको कुछ खाते पदार्तों के नाम बताऊँगा जिसका सेवन करके आप पिलिया की बिमारी से छुटकारा पा सकते हैं तो नमबर वन मूली मूली पिलिया का सबसे अच्छा इलाज है क्योंकि मूली शरे में मौजुद बिली रूबीन को बाहर निकालने में मदद करता है तो इसके लिए आप रोज 2-3 गलास मूली का रस पियें और इसके साथ साथ रोज मूली के पत्तों का सलाद भी खाएं क्योंकि मूली के पते भी भी रुबीन को बाहर निकालने में मदद करते हैं इसलिए पीलिया में मूली का सेवन ज्यादा करना चाहिए नमबर टू, टमाटर टमाटर भी पीलिया के लिए अच्छा इलाज है क्योंकि इसमें भरपुर मात्रा में वैटमेन सी होता है नीम भी हमारे शरीर में मौझूद विशेले तत्तों को नश्ट कर देता है और नीम हमें बिमारियों से भी बचाता है तो इसके लिए आप नीम के पत्तों का रस्ट पिए और अगर ये ज़्यादा कड़वा लगे तो इसमें सहथ मिला कर भी पी सकते हैं गन्ने का रस्ट पीने से भी पीलिया से रहात मिलता है इसलिए पीलिया के मरीज को रोज गन्ने का रस्ट पीना चाहिए तो दोस्तों ये कुछ खाते पदार्थ है जिसका सेवन करके पीलिया से चुटकारा पाया जा सकता है आपको बता दें कि इन पदार्थों का सेवन जितना जादा करेंगे उतना जादा आपको फायदा होगा और इन सभी पदार्थों का सेवन आप कर सकते हैं अपने खान पान में सुधार करके आप पीलिया से छुटकारा पा सकते हैं और इस बीमारी से बचे रने के लिए आप इन पदार्थों का सेवन रोज करें जादा जादा पानी पिए और रोज व्यायाम भी करें इससे ये बीमारी आपको कभी नहीं होगी तो आज के लिए बस इतना ही इस वीडियो को सभी के साथ शेयर कीजे ताकि सभी को इसकी जानकारी मिले और अगर इस वीडियो आपको पसंदा तो प्लेज से लाइक और शेयर जरूर कीजेगा और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दिजे और बेल आगोन को दबा दिजेगा ओके टाटा बाबास यू टेक केर